कबर भिंट से है जहां रेलवे अंडर बिज में पानी भरने से 15-20 गाउं का मुख्या रास्ता बंद हो गया है पानी की र закон के कारण रेलवे अंडर बिज पूरी तरह से भर चुका है उसमें पानी की निकासी नहीं है चेकेदार की तरफ से पानी निकाला जाता है लेकिन तुरंद उसके बाद फिर उतना ही पानी भर जाता है साथ ही रेलवे अंडर व्रिज का पानी निकालने के लिए शास्की बूर भी लगाए गए थे लेकिन पूरी तरह से फेल हैं जिससे वहां के 15-20 गाउं का यह मुख्य रास्ता है अगर किसी गाउं में डिलेवरी हो या कोई भीमार व्यक्ति हो तो एम्बूलेंस गाउं तक नहीं पहुँच पाती है वहीं गाउं के लोग जान जोखिम में डाल कर रेल की पटरी पार कर वहां निकाल रहे हैं स्कूली बच्चे साइकेल कंधे पर उठा कर रेल की पटरी पार कर रहे हैं तुकावर भिंड से आप देख रहे हैं जहां पर रेलवे अंडर ब्रिज में बारिश का पानी भरा हुआ है लहाजा लोग मजबूर हैं रेलवे पर कि बहुत परीशन ही है यहापर जब से इसका निर्मान हुआ है न तब लोगों में था कःधा है और होपर बनाइन तो इहां क्रुपया बनाय एक टॉपर बशे लेविल का बरसात में तो इतना आ जाता है न किया कोई महला की डिलेवरी होना तो एंबुलेंस यहां तक चार पाई पर लाना पड़ता है उसको इतनी गंदी आलत है